SSC CGL 2023 के हम लोग पेपर को सोल्व कर रहे थे, मैथ का सॉल्यूशन, जिसमें से अभी तक मैं 31 पेपर कंप्लीट करा चुका हूँ। ये है पेपर नंबर 32। पेपर का जो डेट है वो है 25 जुलाई Shift-04 का है। टोटल हुए हैं 39 पेपर। वन बाई वन हम सभी पेपर को सोल्व करा दूंगा। कुछ पेपर्स और रह चुके हैं, सभी पेपर 39 पेपर मैं आपको यहाँ पे सोल्व कराने वाला हूँ। देर नहीं करते, मैं स्टार्ट करेंगे सेशन को, टाइम पास हम नहीं करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कहा गया है, the length of longest diagonal of a cube is इतना, कितना दिया गया सेवन रूट थ्री। हमें वॉल्यूम चाहिए। जो क्यूब का सबसे लंबा डायगोनल जो होता है उसकी, उसका फॉर्मूला होता है वो क्या होता है ए रूट थ्री। उसकी वैल्यू क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग सेवन रूट थ्री दिया गया है, यानी हमें पता चल गया साइड कितना है सेवन। वॉल्यूम क्या होता है साइड का क्यूब, यानी ए का क्यूब, यानी सात का क्यूब। सात का क्यूब कितना होता है थ्री फोर्टी थ्री। कौन सा आंसर, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है, हमें मीन प्रपोर्शन बताना है। आप जानते हो अगर दो नंबर रहे एक्स वाई तो मीन प्रपोर्शन होता है under root x into Y, ठीक है। उसी तरह से मीन प्रपोर्शन निकालना है, इतने नंबर दिए गए हैं। पहले पहला वाला है ये वाला, यहां से यहां तक क्या है एक्स, तो a plus b into a minus b का होल क्यूब, एक्स हो गया इंटू प्रोडक्ट ऑफ वाई, यानी ए प्लस बी का whole cube into a minus b. अब ध्यान से देखोगे कुछ चीजें तो आपको दिख रहा है ए प्लस बी पे पावर वन, ए प्लस बी पे का क्यूब मल्टीप्लाई में है तो पावर ऐड हो जाएगा, यानी ए प्लस बी पे पावर क्या हो जाएगा फोर। उसी तरह से ए माइनस बी और ये पावर वन है तो ए माइनस बी पे पावर, पावर क्या होगा तीन प्लस वन चार ऐड हो जाएगा। यहां से लिख लेगा क्या होगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर आ जाएगा, पावर टू आ जाएगा। यहां से ए माइनस बी पे पावर टू आ जाएगा। देखो ध्यान से, ये आंसर हो नहीं सकता, यहाँ पे ए प्लस बी पे पावर वन है, नहीं हो सकता। ये दोनों यहाँ पे ए प्लस ए माइनस बी पे पावर वन होगा, टाइपिंग एरर है तो ये भी नहीं होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे पावर टू हो जाएगा तो ए और बी दो ऑप्शन सेम आ जाएंगे, इसीलिए मैंने वहां पे पावर वन कर दिया। चलिए नेक्स्ट क्या कहा गया, ग्रुप ऑफ कॉलेज ऑफ किसी एक ग्रुप कॉलेज के ग्रुप में क्या है, स्टूडेंट्स ने डिसाइड किया दस दिन के प्रोजेक्ट के लिए, लेकिन प्रत्येक दिन दो स्टूडेंट्स क्या हो रहे हैं ड्रॉप आउट, यानी छोड़ के जा रहे हैं प्रोजेक्ट को। द प्रोजेक्ट फिर भी प्रोजेक्ट क्या है फिफ्टींथ डे पे कंप्लीट हुआ, यानी पंद्रहवें दिन कंप्लीट हुआ। The number of students at the beginning of the project was, यानी स्टार्टिंग में जो प्रोजेक्ट था उसमें स्टार्टिंग में के टाइम पे कितने स्टूडेंट्स थे। तो लेट सपोज देखो पहला दिन, first day, second day, third day, इस तरह से जो काम कंप्लीट हुआ है वो फिफ्टींथ डे कंप्लीट हुआ है। पहले दिन मान लेते हैं इनिशियल में एक्स स्टूडेंट्स थे, दूसरे दिन क्या हुआ दो छोड़ करके हर एक दो दिन पे हर एक दूसरे क्या कहा गया प्रत्येक दिन दो दो छोड़ के जा रहे हैं, तो दूसरे दिन एक्स माइनस टू होगा, तीसरे दिन एक्स माइनस फोर होगा एंड सो ऑन, इस तरह से जाएगा। तो हमें ये पंद्रहवें दिन कैसे पता चलेगा कितना एक्स माइनस कितना होगा, तो उसके लिए देखो लॉजिक यहां से आएगा।
देखो ध्यान से, तीसरे दिन क्या है तो क्या है, इसको लिख सकता हूं x minus two into two यानी एक कम, यहां पे लिख सकता हूं x minus one into two. तो देखो ध्यान से, दूसरे दिन वन इंटू टू है, तीसरे दिन टू इंटू टू है, तो पंद्रहवें दिन क्या होगा, एक कम हो रहा है ना, तीसरा है तो टू इंटू टू, दूसरा है तो वन इंटू, तो यहां पे पंद्रहवां है तो चौदह इंटू टू हो जाएगा, ये पता चल गया। तो अब और जो काम कंप्लीट करना था इसको स्टार्टिंग में क्या कर रहे थे, जो 10 दिन में ही कंप्लीट कर पा रहे थे, अगर स्टार्टिंग में एक्स ग्रुप का एक्स स्टूडेंट्स थे तो 10 दिन में ही प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर पाते। चलिए अब देखो ध्यान से, थोड़ा सा लॉजिक लगाते हैं क्वेश्चन को सोल्व करने में। ध्यान से देखो, हम x x x x x x 15 तक यानी 15x हो गया, हाँ जी, माइनस देखो यहाँ पे ये क्या रह जाएगा, minus two minus two minus four so on, यहाँ पे कितना जाएगा माइनस अट्ठाईस है is equal to ten x, यहाँ हो गया माइनस फिफ्टीन एक्स ऐसे ही रहने दो, इसमें से दो कॉमन कर लोगे तो क्या होगा one plus two plus so on कितना चौदह is equal to ten x. इस टेन एक्स को चाहे ऐसे ही रहने दो, फिफ्टीन एक्स रहने दो, माइनस टू इंटू, फॉर्मूला जानते हो वन से फोर्टीन तक ऐड करते हो तो फॉर्मूला क्या होता है, n into n plus one by two formula होता है वन से एन तक ऐड करने का। तो ये क्या होगा, एन कितना है चौदह तक गया यानी fourteen into n plus one यानी फिफ्टीन बाई टू यही होगा, is equal to ten x. देखो दो से दो कैंसिल हो गया, इसको इधर लाऊंगा तो पंद्रह माइनस टेन यानी फाइव एक्स, ये इधर जाएगा यानी चौदह इंटू पंद्रह, पांच से कैंसिल करूंगा थ्री टाइम्स में यानी x की वैल्यू कितनी आ गई बयालीस। स्टार्टिंग में कितने थे फोर्टी टू स्टूडेंट थे। बन गया हमारा काम। चलिए move to the next. Next question क्या दिया गया है कि चार मैन है, चार मैन है वो कितने दिन में किसी काम को फिनिश कर सकते हैं, अठारह दिन में। आगे कहा जा रहा है कि कितने और मैन की रिक्वायरमेंट होगी तो काम बारह दिन में। पहले चार मैन थे, मान लेता हूं एक्स मैन और आ गए, चाहे ऐसे कर लो ना, देखो चार मैन फोर मैन थे वो अठारह दिन में कर सकते थे, लेकिन अब कितने आदमी आ गए, कुछ एक्स्ट्रा आ गए यानी फोर प्लस एक्स, तो वो काम कितने दिन में कंप्लीट हो गया, बारह दिन में। बस बारह से ऐसे कर लो ना, चार से यहाँ पे तीन हो गया, तीन से छह यानी six is equal to four plus x, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दो, यानी दो एक्स्ट्रा आदमी की जरूरत होगी तो काम बारह दिन में फिनिश हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, आप जानते हो फॉर्मूला कि sine A is equal to क्या होता है कॉस बी। ये कंडीशन कब होती है जब ए प्लस बी जो हो वो 90 डिग्री हो। तो ध्यान से देखो, कॉस ए साइन बी या साइन ए कॉस बी कब होगा जब ए प्लस बी 90 डिग्री हो, यानी 40 प्लस एक्स प्लस 30 क्या होना चाहिए 90 के बराबर, 90 डिग्री के, यानी x is equal to कितना हो गया 90 माइनस चालीस प्लस तीस सत्तर, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई 20 डिग्री। कौन सा आंसर, ऑप्शन नंबर बी।
चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है। Having start, having started from the same point and, and at the same time two runner P and Q, P and Q are running around a circular track of length 500 meter in opposite direction with speed 6 meter and 10 meter per second के स्पीड से उनका चल रहे हैं। If they exchange their speed after meeting the first time, who will reach the starting point first? देखो क्वेश्चन क्या कहा गया है, क्वेश्चन लॉजिकल है। मान लो ये 500 मीटर का ट्रैक है, इस पॉइंट से चलना शुरू करते हैं स्टार्टिंग में P और Q। मान लो P इधर जा रहा है और Q इधर जा रहा है, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। P की स्पीड है मान लो ये है 6 और ये कितना है 10, इस तरह से जा रहे हैं। मान लेता हूं कि इस पॉइंट पे जाकर के, इस पॉइंट पे जाकर के वो पहली बार मिल रहे हैं, ये फर्स्ट टाइम मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये यहां से यहां तक जाएगा और ये यहां से, ब्लू वाला मैं यहां से दिखा रहा हूं, मान लो यहां से यहां तक तो गए। अब कहा जा रहा है कि यहां पे पहुंचने के बाद, फर्स्ट टाइम मीट करने के बाद वो फिर वहीं वापस स्टार्टिंग पॉइंट पे कितने टाइम में मिलेंगे, लेकिन कंडीशन है कि यहां पे मिलेंगे तो वो अपनी स्पीड चेंज कर देंगे। जैसे देखो ये 6 से जा रहा था, अब ये जाएगा 10 से, और ये जो 10 से जा रहा था ये आएगा 6 से। तो खुद सोचो, पहले ये 6 से यहां तक, यहां तक डिस्टेंस ट्रेवल किया 6 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से, और ये 10 के, तो फिर वापस उल्टा हो गया, ये 6 कर रहा है और ये 10, तो डेफिनेटली ये इस पॉइंट पे दोनों क्या होंगे, सेम टाइम पे ही पहुंचेंगे। यानी both P and Q will reach at the same point same time, यानी जो स्टार्टिंग पॉइंट पे भी पहुंचेंगे, क्योंकि देखो ये इसकी स्पीड बदल दिया और ये इसकी स्पीड बदल दिया, तो जो डिस्टेंस यहां से यहां तक कवर अप करने में ये लगाया था उतना ही और उतना ही ये टाइम ले रहा है, तो दोनों कितना वहीं पे पहुंचेंगे स्टार्टिंग पॉइंट पे, तो टाइमिंग उस टाइम पे भी क्या होगा, सेम टाइम लगेगा दोनों को, क्योंकि अपनी जो है स्पीड चेंज कर दिए थे। चलिए नेक्स्ट, तो बनाने लायक क्वेश्चन था नहीं, लॉजिकली क्वेश्चन था। एक एक क्यूबॉइड है, एक cuboid with side 468 unit is covered with paper, the paper is removed, okay, and a square is made from it, what is the side of a square? देखो ध्यान से, एक कहा गया क्यूबॉइड था, उस पर हमने क्या कर दिया, एक पेपर क्या कर दिया, पेपर उसके साथ कवर अप किया गया था। जैसे ही उसको हटाएंगे तो स्क्वायर बन जा रहा है, यानी अगर ये स्क्वायर थ्री डी से टू डी में आ रहा है डेफिनेटली है, तो हमें एरिया को सेम करना पड़ेगा। अगर थ्री डी से थ्री डी में ही शेप बनता तब हमें वॉल्यूम सेम करना पड़ता। तो चलो एरिया सेम करो, तो क्यूबॉइड का टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, two into L B plus B H plus H L, और स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर। क्यों हम सेम किए, क्योंकि थ्री डी जो फिगर थी उससे टू डी में हम गए, स्क्वायर क्या शेप है टू डी, क्योंकि उसमें लेंथ और ब्रेड्थ हाइट तो होती नहीं है, इसीलिए। चलो तो two into L B length और चार और छः, छः चौके चौबीस प्लस बी एच आठ इंटू सिक्स अड़तालीस और एच एल आठ इंटू फोर यानी बत्तीस इज इक्वल टू ये कितना हो गया साइड का स्क्वायर, टू इंटू मल्टीप्लाई कर लो, देखो ध्यान से, आठ दो दस चार चौदह, चार तीन सात दो नौ और एक दस is equal to A square. तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, दो सौ प्लस आठ दो सौ आठ ए स्क्वायर। अब देखो ध्यान से, कॉमन सेंस थोड़ा सा लगाओ, अगर 196 होता, अगर 196 होता तो 14 होता, होता ना, 196 से थोड़ा सा ज्यादा है यानी 14 पॉइंट समथिंग होगा, 15 से तो कम होगा क्योंकि 15 का स्क्वायर होता है 225, 225 होता तो 15, यानी 14 और 15 के बीच में होगा, यानी 14 पॉइंट समथिंग। एक ही ऑप्शन था, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या कहा गया है, S deposit a total fifty thousand rupees in two accounts with आठ percent and twelve percent interest annually. Okay, after one year he gets इतना रुपए, ठीक है। हाउ मच, देखो how much money does he have account of twelve percent interest rate. देखो क्या कहा गया कि पचास हजार रुपए है, दो अकाउंट में डालना है, एक जगह आठ परसेंट की रेट है और एक जगह बारह परसेंट की रेट है। एक साल के बाद टोटल बनता है इंटरेस्ट के तौर पे फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज, तो बारह परसेंट वाले पे जो रेट है उसका अमाउंट कितना था ये बताना है। इसको पहले हम एलिगेशन मेथड से करते हैं, एलिगेशन मेथड लगा लो। देखो ध्यान से, पचास हजार का आठ परसेंट, परसेंटेज से दो जीरो कैंसिल यानी चार हजार हो गया। पहले वाले केस में चार हजार हो गया आठ परसेंट वाले पे, दूसरे वाले में बारह परसेंट पचास हजार का दो जीरो से दो परसेंटेज से दो जीरो कैंसिल, बारह पाँच साठ यानी छह हजार हो गया। और ओवरऑल इन दोनों के बीच में दोनों का मिलाकर के है कितना, बावन सौ। चलो माइनस कर लोगे क्योंकि होना चाहिए था पचास हजार के आठ परसेंट चार हजार, पचास हजार का बारह परसेंट। अब देखो ध्यान से माइनस करोगे तो छह हजार माइनस बावन हजार यानी आठ सौ हो गया, सॉरी छह हजार माइनस बावन सौ, इसमें से इसको माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा बारह सौ। रेशियो ले लोगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार से चार दूनी आठ, चार तिया बारह, ये हो गया हमारे पास। अब देखो दोनों मिला करके पांच यूनिट, पांच यूनिट की वैल्यू क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग पचास हजार है यानी पचास के, ये मतलब वन थाउजेंड। हमें निकालना क्या है, बारह परसेंट वाले पे बारह परसेंट वाला ये रहा यानी वो कितना है तीन यूनिट, तीन यूनिट की वैल्यू निकाल दो। पांच से दस, तो देखो ध्यान से दस इंटू थ्री तीस के मतलब थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड कौन सा है ये। एक इसका अनदर अप्रोच बता देता हूं मिनिमम कॉन्सेप्ट के तौर पे, मिनिमम कॉन्सेप्ट कैसे अप्लाई करते हो। देखो यहां पे आठ परसेंट है पहले वाले केस में, दूसरे वाले केस में बारह परसेंट है, बारह परसेंट को ब्रेक करोगे आठ परसेंट प्लस चार परसेंट, देखो अगर पांच हजार का आठ परसेंट होता तो कितना होता, चार हजार इंटरेस्ट बनता। हमने क्या माना कि यहां भी मिनिमम मिनिमम कितना आठ परसेंट बढ़ रहे हैं दोनों, तो पचास हजार का आठ परसेंट चार हजार, लेकिन एक्चुअल में हुआ कितना है बावन सौ। क्यों हुआ है बारह सौ एक्स्ट्रा, किसकी वजह से हुआ, क्योंकि ये चार परसेंट एक्स्ट्रा था। तो चार परसेंट की वैल्यू बारह सौ, जब हम हंड्रेड की मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड परसेंट, तो जहां एक्स्ट्रा वाला था उधर का मिल जाएगा हमें। तो चार से तीन यानी कितना हो गया तीस हजार आ गया हमारे पास, और ये क्या आया बारह परसेंट वाले का आ गया। तो ये था मिनिमम कॉन्सेप्ट। मेरे को सबसे बेटर ये लगता है, दोनों बेस्ट हैं अपने जगह पे, आप जिसमें प्रेफर करते हो, जो भी कॉन्सेप्ट आपके टीचर ने पढ़ाया वो आप कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया है, what is the average amount of salary per year which company has to pay during four year. चार साल में हमें बताना है सैलरी पर ईयर, एवरेज बताना है। सैलरी कौन सा है, ये चारों साल का, इसको हमें एवरेज बताना है। और दूसरी चीजें क्या कहा गया है कि जो जो सारा टेबल रिप्रेजेंट कर रहा था वो थाउजेंड रुपीज में हो रहा था, यानी सारी चीजें थाउजेंड में हो रही थी। पहले ऐड तो कर लो, देखो जीरो पांच पांच दस, दो दो चार तीन सात तीन दस, और दस और एक ग्यारह, ग्यारह सौ हो गया। ग्यारह सौ अपॉन चार, क्योंकि एवरेज कितना है, चार साल की बात की गई है, तो चार से देखो चार दूनी आठ, तीस बचा, चार सात अट्ठाईस, दो बचा चार पांच बीस, यानी टू सेवेंटी फाइव तो होगा, क्योंकि थाउजेंड में है तो तीन जीरो बढ़ा लोगे, कौन सा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो तरुण ओन, देखो Tarun own a flat of land having was दस परसेंट मोर देन द किससे, बसब से। तरुण के पास जो लैंड का एरिया है वो बसब से कितना है, दस परसेंट ज्यादा, दस परसेंट होता है वन बाई टेन, दस है तो ये क्या है ग्यारह। आगे बढ़ते हैं, आगे कहा गया है कि जो नवल नकुल के पास एरिया है वो चालीस परसेंट ज्यादा है किससे, तरुण से। नकुल के पास जो एरिया है तरुण से कितना है, चालीस परसेंट ज्यादा, चालीस परसेंट होता है टू बाई फाइव यानी प्लस, यानी कि तरुण का अगर पांच है तो नकुल कितना है सात। देखो ध्यान से कॉमन सेंस लगाओगे, यहां पे तरुण है ग्यारह यूनिट, यहां पे तरुण है पांच यूनिट, सेम बनाएंगे क्योंकि एक ही तरुण है ना, तो यहां से पांच से मल्टीप्लाई और यहां पे ग्यारह से मल्टीप्लाई, तो हमें मिल जाएगा तरुण, बसब और नकुल का रेशियो। ये कितना हो गया पचपन, बी कितना हो गया पचास और नकुल कितना हो जाएगा ग्यारह इंटू सात सतहत्तर। अब जो क्वेश्चन कहा जाए वो हम देखते हैं आगे क्या कहा गया, if the area of plot own by Nakul was इतना square feet, what was the area, किसका बताना है, बसब का। नकुल है कितना सतहत्तर यूनिट, उसकी वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है टू सिक्स नाइन फाइव, हमें किसका बताना है, बसब का पचास यूनिट की वैल्यू बतानी है। अब सोल्व करना हमारा काम है, देखो कैसे सोल्व करते हैं। ग्यारह से सात बार में ग्यारह दूनी बाईस, उनचास बचा, ग्यारह चौ चौवालीस, ग्यारह पाँच पैंतालीस, सात से कैंसिल हो जाएगा क्या, सतली के इक्कीस, सात पाँच पैंतीस। अब पचास का मल्टीप्लाई कर दो जीरो, पचास पच्चीस, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह पचास आ गया। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या करोगे, ये यहां से यहां दिख रहा है हमें क्या है, s plus T का होल स्क्वायर और माइनस you square हो गया। आगे बढ़ो, यहां से देखो एस स्क्वायर को ऐसे ही रहने दो, अगर मैं यहां से माइनस कॉमन करूं, अगर माइनस कॉमन करूं तो क्या हो जाएगा, T square plus two T U plus इतना, यानी क्या हो जाएगा टी प्लस यू का होल स्क्वायर हो ही तो होगा बस। अब देखो ध्यान से, A square minus B square तो क्या होगा, एक बार ए प्लस बी यानी S plus T plus U एक बार plus U, S plus T एक बार माइनस यू. फॉर्मूला जानते हो A square minus B square. यहां पे क्या करोगे, A square minus B square तो एक बार क्या होगा S plus T plus U और एक बार क्या होगा एस माइनस टी, माइनस करोगे तो माइनस यू, ये कैंसिल हो गया, बचा क्या ऊपर S plus T minus U upon नीचे S minus T minus U, बन गया हमारा काम। चलिए नेक्स्ट, यहां पे देखो ध्यान से, वन बाई साइन थीटा है माइनस साइन थीटा है, एल ये क्या हो रहा है, रुक जाइए, माइनस साइन थीटा है, हम क्या करते हैं एलसीएम ले लेंगे तो साइन थीटा हो गया, one minus sine square theta होगा और one minus sine square theta क्या होता है कॉस स्क्वायर थीटा। चलो अब आ जाओ, इसको अलग अलग लिख सकते हो, cos theta, cos theta by sine theta लिख सकते हैं, into one by sine theta क्या होता है कोसेक थीटा। रुक, ऐसे रहने दो, क्या हो रहा है ये, रुक जाइएगा, ठीक है चल रहा है, एक मिनट रुक जाइएगा। चलो ध्यान से देखो, मैं एक बार क्या कर रहा हूं, cos theta upon sine theta अलग देखता हूं, इनटू ये क्या रह गया cos theta, cos theta by sine theta क्या होता है cot theta, cot theta into cos theta आ जाएगा। कौन सा आंसर ऑप्शन ए ही मैच कर रहा है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है, थोड़ा सा हम इसको देख लेते हैं, ठीक है चलो अब ठीक है। A shopkeeper purchase 1600 mangoes at the rate of 120 रुपए पर डोजन। अब खुद सोचो यहां से 120 रुपए पर डोजन, एक डोजन में कितना होता है 12, यानी 12 मैंगो की कॉस्ट कितनी है, 12 मैंगो की कॉस्ट है 120 रुपए, तो एक मैंगो की कॉस्ट कितनी हो जाएगी 10 रुपए। हमें कितना 1600 मैंगो खरीदा गया है, यानी कॉस्ट कितना हो जाएगा 1600 इंटू दस, यानी कि 16,000 रुपए।
ये कॉस्ट प्राइस आ गया। अब चलते हैं अपने जगह पे। अब क्या दिया गया ध्यान से देखो, ही सोल्ड 900 मैंगोज एट ए पंद्रह रुपए पर मैंगो। 900 मैंगो को किस रेट पे बेच रहा है, पंद्रह रुपए एक मैंगो को, 10 से पंद्रह रुपए में बेच रहा है, 10 रुपए पर खरीदा 15 में बेचा, यानी 5 का प्रॉफिट, तो 900 पे 5 का प्रॉफिट, यानी 5, 900 पे 5 का प्रॉफिट, क्योंकि 5 रुपए का प्रॉफिट हुआ, प्लस बा, बाकी बचा हुआ 900 के बाद बच गया कितना, 1600 था, यानी 700 बचा। उसको किस हिसाब से बेच रहा है, 14 रुपए, 10 की चीज को 14 में बेचेगा, यानी 4 का प्रॉफिट, इस पे 4 रुपए का प्रॉफिट। हमें ओवरऑल क्या बताना था, गेन परसेंट, यानी परसेंटेज गेन, यानी कितना हमें profit upon cost price multiply 100, यानी 4500 ये हो गया प्लस सात सौ अट्ठाईस सौ ये हो गया, यानी जीरो जीरो आठ पांच तेरह चार दो छः एक सात, यानी इतना का प्रॉफिट हुआ। देखो ध्यान से, तो प्रॉफिट परसेंट बताना है, 7300 का प्रॉफिट आउट ऑफ 16,000, परसेंटेज में करना है 100 से मल्टीप्लाई, तो प्रॉफिट परसेंट आ जाएगा। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, 16 से कैसे करोगे, सोलह चौके, देखो सोलह चौके चौसठ, यानी पहला स्टार्टिंग 4 से होना चाहिए, एक ही था 4 से स्टार्टिंग, अच्छा 4 से स्टार्टिंग 2 है, ये दोनों खत्म कर लो। अब अभी ए और डी में आएगा दिक्कत। सोलह चौके चौसठ कितना बचा, तो ये बचा हमारे पास नाइन, नब्बे, नब्बे यानी सोलह पांचे नब, सोलह पांचे अस्सी, यानी forty four, forty five point something, forty eight भी नहीं हो सकता। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया है, a thief steals an item, देखो a thief steals, a thief steals an item, एक चोर जो है कोई सामान चुराता है एंड एस्केप्स, यानी भागने लगता है, रनिंग बच निकलता है और भागने लगता है किस स्पीड से, 15 किलोमीटर पर आवर स्पीड से। एक policeman arrived at the spot of crime after 4 minute, 4 minute के बाद, यानी चोर को 4 मिनट के भागने के बाद पुलिस क्या करता है, स्पॉट, क्राइम ऑफ स्पॉट, जहां से चोरी हुई यहां पे पहुंचता है, and immediately start chasing that the thief, और चोर को पकड़ना शुरू करता है। 16 minute after the policeman started to chase the thief, 16 minute जब पुलिस स्टार्ट कर रहा है चोर का पीछा करना है, उसके 16 मिनट के बाद there is a still gap of कितना हो रहा है, 200 मीटर बिटवीन द टू, उनके बीच का गैप अभी भी कितना है, 16 मीटर। पुलिस को, को जाने के बाद पुलिस 16 मीटर, 16 मिनट के बाद भी 200 मीटर का गैप उनके बीच का रह जाता है अंतर। What distance from the spot of the crime will policeman catch up the thief and what is the speed of the policeman. दो चीज बताना है कि जो पुलिस जो था वो स्पॉट क्राइम पे जब आता है, वहां से जब पुलिस चोर को पकड़ लेता है तो उसकी कितनी डिस्टेंस होगी। दूसरा पुलिस की स्पीड बतानी है। खुद सोचो चोर जो है कितना ट्रेवल किया, 4 मिनट यहां पे, 16 मिनट यहां पे, यानी 20 मिनट, 20 मिनट, तो डिस्टेंस पता चल जाएगा कि 20 मिनट है ना, तो चोर द्वारा कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया गया, यानी 15 के हिसाब से गया, 20 मिनट भागा यानी 20 अपॉन मिनट को आवर में बदलना है तो 60 से डिवाइड। डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। पुलिस की स्पीड मान लो x, पुलिस ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, चार, सिर्फ 16 मिनट, क्योंकि ये 4 मिनट तो भागा था वो चोर, तो 16 मिनट, 16 बाई सिक्सटी, और अभी भी दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है 200 मीटर का, यानी 200 मीटर को किलोमीटर में बदलोगे तो 1000 से मल्टीप्लाई। क्यों? क्योंकि हमें स्पीड किसमें चाहिए, किलोमीटर पर आवर, और ये स्पीड x माना है किसका हम लोगों ने, पुलिस की स्पीड। देखो ध्यान से, ये कितना हो गया 3, 3 से ये कितना हो गया 5, ये 5 हो गया, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, टू बाई टेन यानी पॉइंट टू बाई टेन का मतलब कितना हो गया पॉइंट टू आ गया। अब इसको इधर लेकर के आओ तो five minus point two is equal to ये इधर जाएगा तो सोलह एक्स बाई सिक्सटी। अब आ जाओ ध्यान से देखोगे ये कितना हो गया, अगर मैं इसको बात करूं तो four point eight is equal to सोलह एक्स बाई सिक्सटी, ये हटाओगे तो दस आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, सोलह से तीन, और x की वैल्यू सिक्स इंटू थ्री यानी x कितना आ गया एटीन किलोमीटर पर आवर। ये क्या आ गया एटीन किलोमीटर पर आवर। पुलिस की स्पीड, पुलिस की स्पीड देखो एटीन फिफ्टीन है, इतना है, इतना है, एटीन किलोमीटर पर आवर, एक ही ऑप्शन है तो हमें आगे चेक करने की जरूरत नहीं, हमारा आंसर आ चुका। क्योंकि यहाँ पे वीडियो सॉल्यूशन करा रहा हूं तो आपको ये भी तो बताऊंगा कि इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया। देखो ध्यान से, स्टार्टिंग में क्या हुआ था, चोर जो है चार मिनट भागा था, चार मिनट के बाद पुलिस यहाँ पे, चोर यहाँ पे, चोर पंद्रह से पुलिस अठारह से अभी आ गया हमारा। चार मिनट में कितना जो डिस्टेंस ट्रेवल कर पाया होगा, ये चार मिनट में चोर भागा होगा चार मिनट, तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर पाया होगा, पंद्रह के हिसाब से जा रहा था चार मिनट में चार, और क्योंकि आवर में चेंज, सॉरी किलो, इसको घंटे में चेंज करना है तो सिक्सटी से, यानी चार यानी वन, वन किलोमीटर यहाँ ये रहा वन किलोमीटर, या ऐसे बोल सकता हूं वन किलोमीटर रहा ना दोनों के बीच का गैप। अब देखो ध्यान से, कॉमन सेंस लगाओगे तो भी बन जाएगा हमारा काम। जो डिस्टेंस का, डिस्टेंस का रेशियो होगा वही स्पीड का रेशियो होगा, क्योंकि जब भी पकड़ेगा पुलिस उसको तो टाइमिंग सेम होगी, यानी अट्ठारह पंद्रह यानी कितना हो गया रेशियो, तीन छक्के अट्ठारह, तीन पाँचे पंद्रह, दोनों के बीच का डिफरेंस स्टार्टिंग में कितना है वन, वन यूनिट की वैल्यू एक किलोमीटर के बराबर है, ठीक है। तो हमें स्टार्टिंग से लेके जब चोर पकड़ाया वहां तक, यानी वो डिस्टेंस कौन ट्रेवल किया होगा, पुलिस, तो छह यूनिट की वैल्यू सिक्स इंटू वन यानी सिक्स, यानी सिक्स किलोमीटर आ जाएगा, तो सिक्स किलोमीटर है। चलिए नेक्स्ट।
नेक्स्ट में देखो ये डायग्राम दिया गया हमारे पास, हमारे पास और क्या कहा गया है, यहां से यहां तक 6 सेंटीमीटर है, ये रेडियस 4 है, ठीक है, ये यहां से यहां 9 है, ये x है, हमें x ही तो बताना है। देखो ध्यान से डायग्राम में देखो, इस ट्रायंगल की हम बात करने जा रहे हैं, इस ट्रायंगल की, और दूसरा ट्रायंगल कौन सा, इस ट्रायंगल की। कॉमन सेंस लगाओगे, मेरे को दिख रहा है सेंटर से टेंजेंट होता है 90 डिग्री, सेंटर से टेंजेंट होता है 90 डिग्री, क्योंकि अगर ऐसे दो लाइन एक दूसरे को कट करें तो ये वाला एंगल ये वाला एंगल सेम होता है, यानी ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम हो गया, तो डेफिनेटली जब दो एंगल सेम हो गया तो दोनों ट्रायंगल क्या होंगे, सिमिलर होंगे। सिमिलर होंगे तो सिमिलरिटी का रूल कैसे लगाओगे, ध्यान से देखो, इस एंगल के सामने देखो ध्यान से, तो कॉमन सेंस क्या लगाओगे, ये वाला एंगल ऑलरेडी इसे वाले एंगल के दो, जब दो किसी भी दो ट्रायंगल में दो एंगल समान तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिक इक्वल हो जाएगा। तो ध्यान से देखो सिमिलरिटी क्या होती है, इस एंगल में, इस ट्रायंगल में इस एंगल के सामने कितना है, 4, तो उसी तरह से इस एंगल के सामने ये वाला एंगल था, इसके सामने कितना है, x is equal to, अब देखो ध्यान से इस एंगल के सामने क्या है, 6 is equal to, अब इस ट्रायंगल में जो ब्लैक वाला है उसके सामने क्या है, 9, तो x हमारा मिल जाएगा, x ही तो निकालना था, यानी x कितना हो जाएगा, six x is equal to thirty six, तो x की वैल्यू कितनी हो गई, 6। आ गया हमारा आंसर। सिमिलर, क्योंकि ये वाला ट्रायंगल, ट्रायंगल ए डी ई जो होंगे वो सिमिलर हो जाएगा ट्रायंगल बी ई सी के, यानी ये वाला ट्रायंगल ये वाला सिमिलर, सिमिलरिटी की प्रॉपर्टी हमने लगा लिया। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट एक प्रॉपर्टी आप जानते हो क्या है कि कोई भी एक आर्क हो उससे सरकमफ्रेंस पर का एंगल, सेंटर पर का एंगल, ये सेंटर है तो ये अगर थीटा होता है तो सेंटर पर का क्या होता है, 2 थीटा। ध्यान से देखोगे, अब हमारे इस क्वेश्चन में आ जाओ, इसकी प्रॉपर्टी की जरूरत पड़ेगी। फिगर में दिया गया है पी क्यू एक डायमीटर है, पी क्यू ये वाला यहां से यहां तक ये क्या है, डायमीटर है, ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। डायमीटर क्या करता है, सेंटर से पास करता है। आगे बढ़ो, Q O R hundred degree है, ये दिया गया है, ये वाला एंगल 100 है। चलिए अब पी एस आर बताना है, पी एस आर यानी ये वाला एंगल बताना है क्या होगा। तो देखो कॉमन सेंस लगाओ, एक लाइन है, ये एक सेंटर की लाइन है, सेंटर पे एंगल ये वाला और ये वाला एंगल का सम कितना होगा, 180 होगा, क्योंकि एक लाइन पे की जितने भी एंगल उनका सम कितना होता है 180, यानी ये हो गया 80 अगर ये 100 है तो। अब देखो ध्यान से, ये एक आर्क है, ये वाला एक आर्क है, जैसे हमने यहां पे आर्क कहा था, उससे देखो ये वाला सेंटर पर, रुक जाओ, ये वाला सेंटर पर का एंगल है ये वाला, और इसी आर्क से देखो ये वाला सरकमफ्रेंस पर का एंगल है। तो अगर ये 80 है तो ये 40 होगा, ये 40 होता तो ये 80 होगा, क्योंकि सेंटर पर का डबल होता है सरकमफ्रेंस पे। तो हमें यही निकालना था, ये कितना आ गया 40। तो प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से दिया गया हमारे a plus b minus c equal to twenty, a square plus इतना, हमें निकालना क्या है।
A cube minus B, A cube plus B cube minus C cube. देखो ध्यान से, वेरिएबल कितने हैं तीन, इक्वेशन कितनी है दो, तो एक वेरिएबल को जीरो बना सकते हैं, तो लेट सी की वैल्यू जीरो रख लो। सी को जीरो करोगे तो ये खत्म हो गया, सी को जीरो करोगे तो यहां से ये खत्म हो गया, सी को जीरो करोगे तो ये खत्म हो जाएगा, जीरो इंटू समथिंग, यानी हमें निकालना है सिर्फ A cube plus B cube क्या होगा। और हमारे पास जो दिया गया है A plus B is equal to twenty आ गया। दूसरा केस में क्या है, A square plus B square दिया गया है एक सौ बावन। मैं क्या करने जा रहा हूं, ध्यान से देखो, मैं करने जा रहा हूं इसका इस, इसका स्क्वायर, तो क्या होगा A square plus B square plus two A B is equal to कितना हो गया, बीस का स्क्वायर चार सौ, A square plus B square है कितना एक सौ बावन, तो two A B is equal to चार सौ माइनस एक सौ बावन हो जाएगा, तो two A B is equal to ये कितना हो जाएगा, चार सौ में से एक सौ बावन करोगे, दस में से दो गया आठ, नौ में से पांच गया चार, और ये बचा तीन में से एक गया दो, यानी इसको कैंसिल करोगे तो वन टू फोर आ गया, ए बी आ गया। हमें यही तो निकालना था, इसका फॉर्मूला आप जानते हो, नहीं जानते हो तो मैं बता देता हूँ। देखो ध्यान से, ए प्लस बी होता है, एक नया फॉर्मूला बता देता हूँ, ए प्लस बी का whole square minus three A B होता है, ये याद रख लेना। तो देखो ध्यान से, ए प्लस बी क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग कितना है ट्वेंटी, हमने ए प्लस बी कितना है ट्वेंटी, ए प्लस बी का whole square, A plus B का होल स्क्वायर करोगे तो बीस का square चार सौ minus three into A B, A B कितना है वन टू फोर। ध्यान से देखो ट्वेंटी इंटू उसको मल्टीप्लाई करोगे तो चार सौ माइनस चौबीस तिया बहत्तर, और ये कितना हो गया थ्री, यानी ट्वेंटी इंटू ये कितना हो गया, अब चार सौ में से तीन सौ जाएगा तो सौ, सौ में से बहत्तर जाएगा तो अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन यानी पाँच सौ साठ आ गया। तो हम सबसे बेस्ट अप्रोच अप्रोच बता दिया आपका कि आप वेरिएबल को कम करके बना सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। 40 लीटर मिक्सचर कंटेन 25% अल्कोहल एंड 75% वाटर। देखो 25 और 75 ये है अल्कोहल और ये है वाटर, रेशियो कितना हो गया वन इज टू थ्री, दोनों मिलाकर के चार यूनिट, चार यूनिट के लिए टोटल कितना था 40 लीटर, तो एक यूनिट के लिए 10, तो एक यूनिट के लिए 10, तीन यूनिट के लिए 30, यानी 10 लीटर अल्कोहल है और 40 30 लीटर वाटर है, ये पता चल गया 40 लीटर में। 10 लीटर वाटर ऐड कर दो, 10 लीटर वाटर ऐड कर दोगे तो कितना हो गया, 10 लीटर वाटर ऐड करने पे ये 40 हो गया वाटर, अल्कोहल कितना रहा अभी भी 10 ही रहा। क्या कहा जा रहा है percentage of alcohol in new mixture, alcohol है कितना 10, आउट ऑफ टोटल मिलाकर के कितना हो गया 50, परसेंटेज में करना है 100 से मल्टीप्लाई, 50 से 2 यानी 20% क्या रहा नए मिक्सचर में अल्कोहल।
नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट में क्या कहा गया है, what was the average of Indians FDI over the year of उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे। उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक हमें क्या बताना है, एवरेज बताना है। तो देखो ध्यान से, ये है 5.70। देखो मैं अब कैसे जोड़ने जा रहा हूं, ध्यान से देखना। पीडीएफ इस क्वेश्चन की मैं ऑलरेडी प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप टेंशन मत लेना कि नहीं दिख रहा होगा, वैसे दिख रहा होगा। देखो ध्यान से, पहले हम डेसिमल के पहले वाले को जोड़ते हैं, तो पाँच दस पंद्रह, पंद्रह दस पच्चीस, दो सत्ताईस, सत्ताईस और दस सैंतीस, सैंतीस चार इकतालीस, इकतालीस और बीस इकसठ, इकसठ एक बासठ, बासठ और तीस, बासठ और तीस बानवे, यानी नाइन्टी टू तो हो गया ये। अब डेसिमल वाले को ऐड करने जा रहा हूं, डेसिमल वाले को देखो ध्यान से, डेसिमल वाले को ये है 5.70। देखो ध्यान से, छह तीन नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह छह सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, बाईस के हो गया दो, कैरी हो गया दो, तीन दो पाँच दो सात एक आठ एक नौ, नौ सात सोलह, सोलह और दो अट्ठारह, दो अंक के बाद डेसिमल है यानी nine one point eight two, one point eight two यानी कितना हो गया 93.82। और कितने साल, एक दो तीन चार पाँच छः, छः से डिवाइड कर लो। अब मल्टीप्लाई छः से पंद्रह छा के नब्बे होता है, तीन बचा अभी भी अड़तीस है, तो अड़तीस को कैसे करोगे, छः छा के छत्तीस बचा बाईस, छः तिली अट्ठारह, यानी कि 15.6 समथिंग होगा। तो 15.6 से स्टार्टिंग, 15.6 से स्टार्टिंग। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया, ध्यान से देखोगे कि the mark the mark price of a microwave oven is इतना एंड सोल्ड इतना। पंद्रह नौ सौ नब्बे का मार्क प्राइस था, उसको बेचा कितने में गया है, बारह सात सौ बानवे में। हमें क्या बताना है, डिस्काउंट। तो पहले डिस्काउंट प्राइस, डिस्काउंट परसेंट बताना है, तो पहले डिस्काउंट तो कर लो, कितने का हुआ, इसमें से इसको माइनस करोगे, दस में से दो गया आठ, ये बचा आठ, आठ में से नौ गया नौ, अठारह में से नौ गया नौ, ये बचा हमारे पास अभी भी आठ, आठ में से सात गया एक। अब क्या हुआ, ध्यान से देखो, पंद्रह में से दो गया, पंद्रह में से बारह गया तेरह हो गया, ये हमारा आ गया। चलो अब 3198 का डिस्काउंट मिला किस पे, 15990 पे, परसेंटेज में करना है, 100 से मल्टीप्लाई कर लो, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ये इससे दो बार में कैंसिल हो रहा है, देख के ही पता चला 15 का डबल 30 और 9 का डबल 18, यानी इस तरह से हमने कर लिया डायरेक्टली, तो 20% आ गया हमारा आंसर। नेक्स्ट, यहाँ पे माइनस है, देखो यहाँ पे है क्वेश्चंस में, मैं रेड कलर कर देता हूँ, एक्चुअल क्वेश्चन में यहाँ टाइपो एरर है, यहाँ माइनस है। सबसे पहले क्या करोगे, ऐसे क्वेश्चन को ब्रैकेट के अंदर से सोल्व करना शुरू करो। जैसे देखो पहले सबसे अंदर वाला ब्रैकेट को इसको सोल्व करेंगे तो क्या होगा।
माइनस ये रहा और ये ब्रैकेट हटेगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दस और आठ अठारह हो गया, अठारह ये रहा एटीन पी और माइनस, देखो ध्यान से थ्री क्यू माइनस, ऐसे मैं कर रहा हूं, देखो ध्यान से, पहले इसको खोल लो, जैसे देखो यहां से मैं खोलने जा रहा हूं, थ्री क्यू माइनस ऐसे कर लो, एट पी तो है ही, minus four Q plus ten P ये रहा, eighteen eighteen minus four Q, eighteen P minus four Q. अब इधर से देखो ध्यान से, three Q minus minus plus seven Q हो गया, seven Q minus eighteen P ये आया। चलो तो माइनस सेवन पी और माइनस पहले से लगा हुआ है तो minus seven Q minus minus plus eighteen P. अब क्या होगा, अठारह माइनस सात यानी ग्यारह हो गया, यानी ग्यारह पी माइनस सेवन क्यू आ गया हमारा, ग्यारह P minus seven Q answer. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है, ट्वेंटी ओमेन एंड पंद्रह मैन, देखो ध्यान से, ट्वेंटी ओमेन प्लस पंद्रह मैन किसी काम को कितने दिन में कंप्लीट कर पाते हैं, छह डेज में। आगे कहा जा रहा है it takes डेढ़ सौ days a single woman to complete the work. एक सिंगल वोमेन है जो वो डेढ़ सौ दिन में इसी काम को कंप्लीट कर पाती है। आगे क्वेश्चन कहा गया है in how many days a single man complete, यानी एक सिंगल मैन कितने दिन में काम को कंप्लीट कर पाएगा। मान लो एक सिंगल मैन एम, वो कितने दिन में कंप्लीट कर पाएगा। पहले इन दोनों को सोल्व कर लो, इन दोनों को सोल्व करोगे तो हमारा काम आसान हो जाएगा। कैसे, देखो ध्यान से, पच्चीस छाके डेढ़ सौ होता है तो बीस, देखो ध्यान से ट्वेंटी ओमेन और इधर पच्चीस ओमेन तो माइनस हो जाएगा, यानी फाइव ओमेन इधर जाएगा तो इधर कितना है फिफ्टीन मैन, यानी मैन बाई ओमेन की इफिशियंसी ये पता चल जाएगी कितनी, फाइव बाई फिफ्टीन यानी वन बाई फाइव, ये हमारा पास हो गया। अब इसको यहां रख लो, इसको यहां रख लो, मैन और वोमेन की इफिशियंसी ये पता है, वोमेन पाँच इंटू डेढ़ सौ is equal to man one into X, X की वैल्यू क्या कुछ गड़बड़ कर दी हमने क्या, ट्वेंटी वोमेन प्लस पंद्रह मैन छः दिन में, it takes single woman, woman डेढ़ सौ, पच्चीस हो गया, बीस माइनस पाँच वोमेन पंद्रह मैन, रुक जाओ, हाँ यहाँ पे ये करने दो, देखो ध्यान से, पाँच से थ्री टाइम्स में three man is equal to woman, man by woman की इफिशियंसी कितनी होगी वन बाई थ्री।
मैन की इफिशियंसी वन, वोमेन की थ्री, तो वोमेन की थ्री यहाँ पे रखूंगा रखूंगा तो थ्री इंटू डेढ़ सौ is equal to man है वन, वन इंटू एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, चार सौ पचास आ गया। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है। ए रेडियस, एक सर्किल की रेडियस चार है। रेडियस क्या होती है, सेंटर से सरकमफ्रेंस को मिलाने वाली लाइन ये चार हो गई, सेंटर से सरकमफ्रेंस को मिलाने वाली लाइन रेडियस, ये भी रेडियस। आगे बढ़ते हैं, क्या कहा गया, इंस्क्राइब्ड इन ए राइट, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, आगे कोई दिक्कत नहीं है। एसी बारह दिया गया है, एसी कौन सा है, ये पूरा का पूरा यहां से यहां तक बारह है। आगे बढ़ते हैं, सीबी की लेंथ बतानी है, सीबी कौन सा है, यहां से यहां तक वाली लेंथ बतानी है, क्या होगा। देखो इसमें कॉमन सेंस लगाओगे, मैंने आपको एक प्रॉपर्टी कई बार समझाया कि एक सर्किल है, सर्किल के बाहरी से दो टेंजेंट दोनों सेम होते हैं, अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स है। ध्यान से देखो, देखो ध्यान से, ये चार है तो उतना ही यहां से यहां तक है, यानी ये चार है। अगर ये चार हुआ तो यहां से यहां तक कितना हो गया, आठ। और क्योंकि देखो ध्यान से सेंटर है, सॉरी बाहरी पॉइंट से सर्किल पे टेंजेंट, सर्किल पे टेंजेंट तो सेम होगा, ये चार होगा तो ये भी चार होगा। अब आ जाओ यहां से देखो, बाहरी पॉइंट ये रहा, यहां से ये टेंजेंट और यहां से ये टेंजेंट सेम, अगर ये आठ है तो ये भी आठ होगा, और यहां से ये टेंजेंट है, रुको कलर मैं चेंज कर लेता हूं, देखो ध्यान से, यहां से इस पॉइंट से ये टेंजेंट और ये टेंजेंट दोनों सेम, यानी x और x मान लो। हमें क्या चाहिए, चार प्लस एक्स, तो हमारा काम हो जाएगा। अब देखो ध्यान से, कॉमन सेंस अब क्या किया जाए, और कुछ दिया गया क्या इंफॉर्मेशन, कुछ नहीं दिया गया क्या? अगर नहीं दिया गया फिर कैसे बनेगा? हाँ बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखो कैसे, आप जानते हो राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर इज इक्वल टू इसका स्क्वायर, यानी फोर प्लस एक्स, ये वाला फोर प्लस एक्स का स्क्वायर प्लस ये वाला साइड का स्क्वायर, ये था कितना बारह, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस इज इक्वल टू ये वाली साइड का स्क्वायर, यानी एट एक्स प्लस एट का होल स्क्वायर। ध्यान से देखो, सोल्व कर लो तो x square plus eight x plus sixteen plus एक सौ चौवालीस is equal to x square plus sixty four plus sixteen x. X square से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, ये इधर जाएगा तो सोलह माइनस आठ एट एक्स, ये इधर एक सौ चौवालीस, देखो ध्यान से सोलह प्लस एक सौ चौवालीस माइनस चौंसठ आ गया, इधर इसको माइनस कर दिया तो ध्यान से देखो 144 और 6 50, यानी 160 माइनस चौंसठ is equal to eight x, यानी 10 में से 4 गया 6, ये बचा 15, 9 6 15 is equal to eight x, तो x की वैल्यू कितनी आ गई 12, x 12 आ गया। हमें यही लेंथ तो चाहिए था यहां से यहां तक, ये है x 12 और ये है यहां से यहां तक 4, तो 12 प्लस 4 यानी 16 आ गया हमारा आंसर। कौन सा है? Option number D. I hope समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट, हमें नंबर बताना है जो 44 से डिवाइड हो। 44 से डिवाइड होने के लिए क्या होना चाहिए? 4 से भी डिवाइड होना चाहिए, 11 से भी होना चाहिए। 4 से लास्ट टू डिजिट 4 से डिवाइड होना चाहिए, लास्ट टू डिजिट 4 से डिवाइड नहीं हो रहा है, बाकी सभी में हो रहे हैं लास्ट टू डिजिट 4 से डिवाइड, तो हमें 4 से चेक करने की जरूरत नहीं है। अब क्या करेंगे, 11 से चेक। 11 से चेक करने के लिए ऑड मल्ट ऑड डिजिट का सम देखो 6 7 13, 13 और 5 18, और बच गया जो 4 3 7, इन दोनों का डिफरेंस लेंगे, 18 माइनस 7 11 आ रहा है, या तो जीरो होना चाहिए या 11 का मल्टीपल, तो यही आंसर हो गया। 4 और 11 से दोनों से डिवाइड हो रहा है। चलिए नेक्स्ट 25 में देखो x की वैल्यू 2 और y की वैल्यू 3 रखनी है, तो under root two minus under root three over क्या है, under root two plus under root three. अब देखो ध्यान से, ऐसे क्वेश्चन को करने का एक और तरीका है, क्या कर दो, रेशनलाइजेशन कर दो, under root two plus under root three over, sorry sign change करते हैं, प्लस है तो minus, under root two minus under root three divided by under root two minus under root three. ऊपर कितना हो गया, root two minus root three का होल स्क्वायर, नीचे क्या हो जाएगा, a plus b a minus b, a square minus b square, यानी टू माइनस थ्री। चलो अब आते हैं, इसको ए स्क्वायर करोगे तो two plus three minus two root root two into root three यानी सिक्स, ए माइनस बी का होल स्क्वायर पे ब्रेक किया और ये माइनस वन, ये कितना हो गया तीन दो फाइव माइनस टू रूट सिक्स, और ये क्या है माइनस वन है, माइनस वन यहाँ रहेगा, मल्टीप्लाई कर लोगे तो उल्टा हो जाएगा, टू रूट सिक्स पॉजिटिव का हो जाएगा, माइनस पाँच का निगेटिव होगा, टू रूट सिक्स माइनस पाँच, ऑप्शन डी। तो इस तरह से हमारा पूरा का पूरा कंप्लीट होता है। वीडियो सेशन पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, कहीं भी एक भी जगह टाइम पास नहीं करता हूँ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दो अदर ग्रुप प्लेटफॉर्म पे, व्हाट्सएप, टेलीग्राम पे, ताकि क्या हो मेरे को मनोबल बढ़ता है। मैं आपको 39 पेपर एकदम डेडिकेटेड के साथ, डेडिकेशन के साथ करा रहा हूँ, इसमें कोई भी आपको टाइम पास नहीं कर रहा हूँ। और जिनको पीडीएफ क्वेश्चन चाहिए और क्या चाहिए पास्ट की लेक्चर्स, तो वो क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे कल नेक्स्ट पेपर को सॉल्यूशन में। Thank you.